Assalamoalaikum, let not math be a mystery में हम आ गए हैं विथ जो है differentiating a general power function. इसे जनरल पावर फंक्शन इसलिए कहा जाता है क्योंकि अगर हमें ये समझ आ गया तो हमें सारा कॉन्सेप्ट पावर जो है फंक्शन का जब भी हम लोग डेरिवेटिव्स देंगे समझ आ जाएगा। तो यहाँ ये जो है हमारे पास बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये आते हैं एमसीक्यूज़ में और अक्सर ये जो है शॉर्ट में भी आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो है हम लोग जो भी चीज़ें जो मेथड्स यूज़ करेंगे वो हर जगह यूज़ करेंगे ऑन द डिफरेंट कंडीशंस, ठीक है। तो जल्दी से चैनल को Subscribe कर दीजिए अगर अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया। साथ ही आप मेरी ऑनलाइन क्लासेस भी अटेंड कर सकते हैं जिसकी सारी डिटेल्स वीडियो के एंड में है। एंड इसी के साथ जो है मैंने जितने भी पावर फंक्शन और डेरिवेटिव्स के जितनी भी जो है रिलेटेड टॉपिक्स हैं जो मैं पढ़ा चुकी हूँ, मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक में दे रखे हैं, तो आप वहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए विदाउट एनी डिले स्टार्ट करेंगे हमारा जो है आज का फंक्शन। हमने फाइंड करना है derivative d y by d of x with respect to x हमने फाइंड करना है। अगर हमारे पास फंक्शन जो हो y इक्वल टू एक्स पे पावर x हो, ठीक है, यानी जो हमारे पास बेस है वही हमारे पास पावर है। तो अगर x पे पावर x होगी तो उसका डेरिवेटिव हम कैसे फाइंड करेंगे, we will see in this video. सबसे पहले हमें एक्सपोनेंशियल फंक्शन की जो है डेफिनेशन अच्छे से पता होनी चाहिए, वो मैं पढ़ा चुकी हूँ, उसकी लिंक भी जो है मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दी रखी है। एंड अगर आपको नेचुरल एक्स नेचुरल फंक्शंस का भी देखना होगा तो वो भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखी है, वहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में जितनी भी रिलेटेड वीडियोस है सब मैंने दे रखी है। तो चलिए अब हम क्या करेंगे, हम यूज़ करेंगे नेचुरल, ठीक है, N A T U R A L, natural exponential function की डेफिनेशन, या फिर हम लिख सकते हैं express the given function in natural exponential function, ठीक है। अब वो फंक मतलब ये क्या है हमारे पास, तो अगर किसी ने पीछे वाली वीडियोस दे रखी हैं तो उनको पता होगा, लेकिन जिन्होंने नहीं देखी उनको मैं बता देती हूँ कि इसका मतलब है कि y इक्वल टू एक्स पे पावर स्क्वायर, हम इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं इन नेचुरल एक्सपोनेंशियल फंक्शन, जो मैंने अभी यहाँ पर नाम लिखा, किस तरह से रिप्रेजेंट होता है, e की पावर नेचुरल लॉग x पे पावर x, ठीक है। इसको हम बोलते हैं नेचुरल एक्सपोनेंशियल फंक्शन। देखिए नेचुरल लॉग भी आ रहा है, एक्सपोनेंशियल भी आ रहा है और इसको हम फंक्शन बोल देंगे। तो इसको हमारे पास आ गया है in the term of नेचुरल एक्सपोनेंशियल फंक्शन। बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, ठीक है। और अब देखिएगा कैसे मैं स्टेप बाय स्टेप इसको इजीली सॉल्व कर लूँगी। अब हमारे पास जो फंक्शन है वो ये नहीं रहा, ठीक है, अब वो ये हो गया है, सही है। इसको आपने ऐसे क्रॉस नहीं माना, मैं तो बता रही हूँ ना कि मतलब वो ये नहीं रहा। अब हमने जो सोल्यूशन करनी है वो हमने करनी है इसके अकॉर्डिंग, ठीक है। तो चलिए अब मैं इसको यहाँ पर लिख देती हूँ। और यहाँ पर हमें एक बहुत ही जो है इंफॉर्मेशन, अ, दी गई है इम्पोर्टेंट, जो कि है एक्स की। एक्स हमें दिया गया है ज़ीरो से ग्रेटर, मतलब ये हम लोग इसका डेरिवेटिव हम तभी फाइंड कर सकते हैं अगर एक्स हमारे पास ज़ीरो से ग्रेटर होगा, ठीक है। कंडीशन दी रखी है यहाँ पे, ये कंडीशन एज इट इज़ नहीं है। अगर ये ज़ीरो से जो है लेस होता फिर हमारे पास यहाँ पर कंडीशंस कुछ चेंज हो जाती, ठीक है। तो अब हमारा फंक्शन क्या है, y इक्वल टू ई की पावर नेचुरल लॉग एक्स पे पावर एक्स। अब नेचुरल लॉग की प्रॉपर्टीज़ अगर किसी को नहीं पता, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखी है। अब आप बोलेंगे मैम हर चीज़ की लिंक आपने दे रखी है, बिकॉज ये सारे टॉपिक्स मैं पढ़ा चुकी हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर हम यूज़ करने वाले हैं नेचुरल लॉग का पावर रूल। मैं नेचुरल लॉग का इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि पावर रूल हर चीज़ में होता है, डेरिवेटिव्स में होता है, इंटीग्रेशन में होता है, नेचुरल लॉग में होता है, ठीक है। तो इसलिए नेचुरल लॉग का हम पावर रूल यूज़ करने वाले हैं। पावर रूल हमें क्या बोलता है कि y इक्वल टू ई, ये पावर रूल, ये जो है पावर जो है लेफ्ट हैंड साइड पे आ जाएगी x natural log of x। We will represent this function in the form of this because we applied the natural log power rule, ठीक है। नाउ आगे बढ़ते हैं। अब हम बोथ साइड पे जो है डेरिवेटिव्स अप्लाई कर देंगे, जिसके लिए हमने इतनी मेहनत कर रहे हैं। फाइनली अब वो करेंगे d by d of x, ठीक है। अब नेक्स्ट एक्सपोनेंट का जो है अगर आप डेरिवेटिव निकालेंगे वो एक एक्सपोनेंट ही होता है, ठीक है। सबसे पहले तो यहाँ पर हमारे पास d y by d of x आ जाएगा। अब एक्सपोनेंट का डेरिवेटिव एक्सपोनेंट ही होता है, so we will write here e की power x natural log of x with chain rule. Chain rule use करेंगे यहाँ पे। चेन रूल, चेन रूल में क्या होगा, ये जो पावर होगी d by d of x, ये अगेन हम डिफ्रेंशिएट कर देंगे, ये हो जाएगा हमारे पास x natural log of x, ठीक है। अब हमने क्या किया, चेन रूल अप्लाई की, नेचुरल लॉग का पावर रूल अप्लाई किया, तो ये जो हमारे पास पावर है इसको हम लोग अगेन जो है डेरिवेटिव में ले लेंगे, ठीक है। अब पावर को सिर्फ डिफ्रेंशिएट करेंगे, सही है। तो अब हम क्या करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे। इसको सॉल्व करने के लिए ऊपर का मैं दो हटा देती हूँ, ठीक है। अच्छा, अब ये हो गया है, ये मैं हेडिंग भी हटा देती हूँ। अब हमारे पास है d y by d of x, या फिर आप इसको लिख सकते हैं वाई ऑफ डैश, ठीक है। इट्स योर ओन चॉइस, आपको जो अच्छा लगता है आप वो लिखिए। मैं इसलिए दोनों लिख रही हूँ ताकि जिन स्टूडेंट को कन्फ्यूजन है कि वाई डैश और d y by d of x अलग होता है, उनको ये कन्फ्यूजन ना रहे। ये अलग चीज़ नहीं होती, ये एक ही चीज़ होती है, ठीक है, एक का एक ही है।
तो चलिए अब हमारे पास ये चीज़ एज इट इज़ आ जाएगी, बिकॉज यहाँ पर अब कोई भी चीज़ अप्लाई नहीं होनी, ये एज इट इज़ होगी x natural log of x। अब जो काम है हमारा इस पे है डेरिवेटिव हमें फाइंड करना है, तो इसका डेरिवेटिव क्या होगा। देखिए ये है एक फंक्शन, ठीक है, ये है दूसरा फंक्शन। जब भी दो फंक्शंस हमारे साथ आते हैं प्रोडक्ट में तो हम भी अप्लाई कर देते हैं the great product rule of derivatives, ठीक है। तो यहाँ पर हम यूज़ करने वाले हैं, यहाँ पर नहीं लिखती, नीचे लिखती हूँ, यहाँ पर हम यूज़ करने वाले हैं product rule for product rule for derivative, ठीक है, क्योंकि प्रोडक्ट रूल भी बहुत सारी चीज़ों में होता है, नेचुरल लॉग में होता है, हर चीज़ में होता है, इसलिए मैं बता रही हूँ कि प्रोडक्ट रूल हम लोग डेरिवेटिव में यूज़ करेंगे, ठीक है। अब प्रोडक्ट रूल क्या बोलता है हमें, हमें प्रोडक्ट रूल जो भी बोलता है भाई वही बोलता है, सही है। <laughs> प्रोडक्ट रूल हमें क्या बोलता है कि first function, first function into derivative of second function, derivative natural log का डेरिवेटिव क्या होता है, one by x plus second function into derivative of first function, x का डेरिवेटिव क्या होता है, वन होता है, हम इसको एज इट इज लिख देंगे। और अगर किसी को मेरा ये वाला फॉर्मूला समझ नहीं आया तो प्रोडक्ट रूल की भी मैंने लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, आप वहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। ये सारे पुराने टॉपिक्स हैं इसलिए मैं इसको ज़्यादा जो है, अ, अ, डिटेल से नहीं पढ़ाऊंगी, ठीक है। तो चलिए अब आगे बढ़ेंगे। हमने प्रोडक्ट रूल अप्लाई कर दिया है, चेन रूल अप्लाई कर दिया, नेचुरल लॉग की प्रॉपर्टी अप्लाई कर ली, अब आगे के जो बचे हैं वो भी अप्लाई कर ही देते हैं, ठीक है। हमारे पास आता है वाई डैश, या फिर आप d y by d of x भी लिख सकते हैं। उन्होंने ने हमें क्या दिया है, एक ऑथेंटिक फॉर्म दी है d y by d of x, तो हम भी वही यूज़ करेंगे, ठीक है। वाई ऑफ डैश आप यूज़ कर सकते हैं, बट बुक में ये था तो इसलिए अगर स्टूडेंट कंफ्यूज हो तो वो ना हो, मैं ये यूज़ कर रही हूँ, ठीक है। अब हमारे पास जो है ई की power x natural log of x as it is रहेगा। हमारा काम कहाँ है, हमारा काम यहाँ पर है। ये एक्स और एक्स कैंसिल, वन बच गया हमारे पास, plus natural log of x जो है वो हमारे पास बच जाएगा। Now last but not least, आखिरी प्रॉपर्टी अप्लाई करेंगे जो कि है एक्सपोनेंशियल की और उसके इनवर्स फंक्शन की, ठीक है। एक्सपोनेंशियल का इनवर्स फंक्शन है हमारे पास नेचुरल लॉग, और जब भी एक दूसरे के जो है करीब आते हैं ये हमेशा कैंसिल आउट हो जाते हैं because these are the enemy. तो यहाँ पर भी अगर आप देखें तो हमारे पास यहाँ पर है, हम इसको ऐसे एक्सप्रेस करेंगे ई की पावर नेचुरल लॉग एक्स पे पावर एक्स, ठीक है। अगेन इसकी जनरल फॉर्म में इसको डाल देंगे, one plus natural log will be as it is. अब ई और नेचुरल लॉग कैंसिल हो जाएगा, हमारे पास बचेगा एक्स की power of x with one plus natural log of x and that's all. हमारा जो है d y, d y by d of x जो है फाइंड हो गया है। होप के सबको समझ आ गई होगी इस चीज़ की। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। और डेरिवेटिव जब आ जाता है, मैं हमेशा आपको कहती हूँ इंटीग्रेशन एंड डेरिवेटिव अगर नहीं आते तो जल्द ही सीख लें, बिकॉज सारी मैथमेटिक्स इन्हीं दो चीज़ों पर डिपेंड करती है।
इसी के साथ आज की वीडियो का एंड करते हैं। होप कि आप सबको समझ आ गई होगी और comment section में मुझे बताइएगा कि आपको मेरी वीडियोस कैसे लगती हैं। साथ ही आप मेरे ऑनलाइन क्लासेस अटेंड कर सकते हैं जिसकी सारी डिटेल्स वीडियो के एंड में है। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।